तो आज की इस वीडियो में हम टोक्यो पैरालंपिक के बारे में पढ़ेंगे। बहुत ही आसान टॉपिक है और बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हों, एक ना एक प्रश्न पूछा ही जाएगा इस टॉपिक से। इसीलिए ध्यान से सुनना और वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपका इस टॉपिक से प्रश्न छूटे ना। तो आज की इस वीडियो को हम बहुत ही सिस्टमेटिक वे से कवर करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आज के इस टॉपिक को कैसे कवर करेंगे। तो पहले हम सभी इम्पोर्टेंट फैक्ट को पढ़ेंगे, उसके बाद एक एक खिलाड़ी के बारे में जो इम्पोर्टेंट है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। और जैसे ही गोल्ड मेडल कंप्लीट हुए, पहले हम एक एक खिलाड़ी के बारे में पढ़ेंगे, फिर एक ही स्लाइड में हम ये देख लेंगे कि कौन-कौन सा खिलाड़ी था और कौन-कौन से खेल से वो संबंधित है। उसके बाद हम सिल्वर मेडल के बारे में पढ़ेंगे, फिर एक ही स्लाइड में सभी सिल्वर मेडलिस्ट के बारे में पढ़ लेंगे। तो इसी प्रकार हम इस पूरे टॉपिक को कवर करेंगे और लास्ट में हम जो इस टॉपिक से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन्हें भी कवर कर लेंगे। तो पहले हम पूरे टॉपिक को पढ़ेंगे अच्छे से, उसके बाद हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर का टेस्ट लगाएंगे। इसीलिए वीडियो को पहले पूरा ध्यान से सुनना और लास्ट में क्वेश्चन आंसर को ज़रूर अटेम्प्ट करना। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और टोक्यो पैरालंपिक के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं। तो पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये पैरालंपिक होता है। पैरालंपिक हो सकता है आप में से कई लोग इसे पैरा ओलंपिक बोलते हों, पर ये पैरालंपिक होता है, इसमें ओ नहीं आएगा। तो पैरालंपिक खेल कौन से होते हैं जिसमें हमारे दिव्यांग भाई बहन भाग लेते हैं, मतलब कि जो शारीरिक रूप से किसी प्रकार से अक्षम होते हैं, विकलांग होते हैं, वही इसमें भाग लेते हैं। और आपको साथ में ये भी पता होना चाहिए कि जो देश जिस साल ओलंपिक खेलों को होस्ट करता है उसी साल वो पैरालंपिक खेलों को भी होस्ट करता है। मतलब कि जिस देश में ओलंपिक खेलों का आयोजन होगा उसी देश में उस साल पैरालंपिक खेलों का भी आयोजन होगा। जिस प्रकार आपने देखा होगा कि इस साल टोक्यो में ही ओलंपिक खेल हुए, तो टोक्यो में ही पैरालंपिक खेल भी होंगे। तो टोक्यो पैरालंपिक का इस साल कौन सा संस्करण था? तो सोलहवां संस्करण था, याद रखिएगा, जो कि 24 अगस्त से लेकर 5 सितंबर तक कहाँ पर करवाया गया? तो जापान की राजधानी टोक्यो में करवाया गया। तो दो प्रश्न याद रखना कि संस्करण सोलहवां था और करवाया कहाँ पर गया? तो जापान की राजधानी टोक्यो में।
तो इस साल टोक्यो पैरालंपिक का मोटो क्या था, यानी कि आदर्श वाक्य क्या था? तो इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा, यूनाइटेड बाय इमोशन, ये इस साल इसका आदर्श वाक्य था। उसके बाद देखते हैं कि शुभंकर क्या था। तो शुभंकर था सोमाइटी। अगर हम देखें तो टोक्यो ओलंपिक का शुभंकर क्या था, तो मैंने आपको बताया था मिराई तोवा। पर टोक्यो पैरालंपिक का शुभंकर क्या है, तो सोमाइटी है। ये जो आप देख रहे हैं यही इसका शुभंकर है, याद रखिएगा। इससे पहले मैंने टोक्यो ओलंपिक के ऊपर डिटेल में वीडियो बना दी है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देख लेना। इस वीडियो में हम टोक्यो पैरालंपिक को कवर कर रहे हैं। तो इस साल टोक्यो पैरालंपिक में पहली बार दो खेलों को शामिल किया गया है। कौन-कौन से खेल हैं? एक है बैडमिंटन और दूसरा है ताइक्वांडो। याद रखिएगा, बैडमिंटन और ताइक्वांडो को इस साल शामिल किया गया है, इसीलिए इम्पोर्टेंट है, पूछा जा सकता है। अब हम आगे देखते हैं। तो आगे अब हम देखते हैं कि इस साल टोक्यो पैरालंपिक में भारत की तरफ से ध्वजवाहक कौन थे। तो ओपनिंग सेरेमनी में ध्वजवाहक थे टेकचंद। याद रखिएगा कौन? टेकचंद। पहले मरियप्पन थंगावेलु को ध्वजवाहक बनाया जा रहा था, पर वो किसी कोविड पेशेंट के कांटेक्ट में आ गए थे, इसीलिए उन्हें ध्वजवाहक नहीं बनाया गया। उनकी जगह पर ध्वजवाहक कौन बने? टेकचंद, याद रखिएगा। और क्लोजिंग सेरेमनी में ध्वजवाहक कौन थी? तो अवनी लेखारा, ये क्लोजिंग सेरेमनी में ध्वजवाहक थी। ओपनिंग सेरेमनी में टेकचंद थे, याद रखिएगा। तो आगे है कि इस बार भारत ने टोक्यो पैरालंपिक में अपनी अब तक की सबसे बड़ी टुकड़ी को भेजा था। तो कितने खिलाड़ी भेजे थे, ये इम्पोर्टेंट है, 54, 54 पैरा एथलीट भारत ने भेजे थे, याद रखिएगा। आगे अब हम पदक तालिका देख लेते हैं जो कि इम्पोर्टेंट है। इसमें से हमें फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ये पता होना चाहिए और भारत की स्थिति क्या है, इन चार चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए पदक तालिका में। तो नंबर एक पर कौन सा देश है? वो है चीन। इसने इस साल 207 मेडल पैरालंपिक में हासिल किए, जिसमें से छियानवे गोल्ड मेडल है, 60 सिल्वर मेडल है और इक्यावन ब्रॉन्ज मेडल है। तो टोटल हो गए 207 मेडल। याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है कि नंबर एक पर कौन सा देश रहा और इसने कितने गोल्ड मेडल हासिल किए, तो छियानवे गोल्ड मेडल हासिल किए, याद रखिएगा।
नंबर दो पर कौन सा देश है? ग्रेट ब्रिटेन। इसने टोटल 124 मेडल हासिल किए, जिसमें से 41 गोल्ड मेडल है, 38 सिल्वर और 45 ब्रॉन्ज। आप देख रहे हैं कि नंबर एक पर है चाइना और नंबर दो पर है ग्रेट ब्रिटेन, पर इसमें डिफरेंस कितना है गोल्ड मेडल का। चाइना जो है वो छियानवे गोल्ड मेडल लेकर आया और नंबर दो पर जो देश है वो इसके करीब भी नहीं है, इसने सिर्फ इक्यालीस गोल्ड मेडल हासिल किए। इससे दुगने से भी ज़्यादा चाइना लेकर आया है छियानवे मेडल। नंबर तीन पर कौन सा देश है? तो वह है America, United States of America. इसने टोटल 104 मेडल हासिल किए, जिसमें से सैंतीस गोल्ड मेडल है, छत्तीस सिल्वर और इकतीस ब्रॉन्ज। तो याद रखिएगा, नंबर एक पर कौन सा हो गया? चाइना, दूसरे पर ग्रेट ब्रिटेन, तीसरे पे अमेरिका। अब हम देखते हैं कि भारत की स्थिति क्या थी। तो भारत की रैंकिंग है 24। याद रखिएगा कितनी रैंकिंग है भारत की? 24, जिसमें से भारत ने इस साल 19 मेडल हासिल किए, जो कि भारत के अब तक के इतिहास में सबसे ज़्यादा है। पैरालंपिक में सबसे ज़्यादा मेडल भारत ने हासिल किए हैं अब तक के इतिहास में। कितने? 19, जिसमें से 5 गोल्ड मेडल हैं, 8 सिल्वर मेडल हैं और 6 ब्रॉन्ज मेडल हैं। तो 586 याद रखिएगा, इसी प्रकार 586, 5 गोल्ड, 8 सिल्वर और 6 ब्रॉन्ज, टोटल कितने हो गए? 19 मेडल। ये इंपॉर्टेंट है। और भारत की रैंकिंग क्या है? तो 24, ये भारत की रैंकिंग है। अब हम आगे देखते हैं। तो आगे अब हम पहले उन खिलाड़ियों के बारे में पढ़ लेते हैं जो गोल्ड मेडल लेकर आए हैं, उनसे रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट है पहले हम वो पढ़ लेते हैं। तो 5 खिलाड़ी हैं जो गोल्ड मेडल लेकर आए हैं, पहले उनके बारे में पढ़ लेते हैं। तो शुरुआत करते हैं अवनी लेखरा से। ये कौन से खेल से संबंधित हैं? तो इंडियन राइफल शूटर हैं, ये शूटिंग से संबंधित हैं। और इनका जन्म कहाँ पर हुआ? तो राजस्थान के जयपुर में इनका जन्म हुआ है। और 19 साल की अवनी पैरालंपिक खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। बहुत ही इम्पोर्टेंट है, मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये पहली भारतीय महिला बन गई हैं जो कि पैरालंपिक खेलों में गोल्ड मेडल लेकर आई हैं, इसीलिए इम्पोर्टेंट है। और एक ही पैरालंपिक में 2 पदक जीतने वाली भी ये पहली भारतीय महिला बन गई हैं। एक तो ये गोल्ड मेडल लेकर आई हैं और दूसरा ब्रॉन्ज मेडल लेकर आई हैं। उसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, ब्रॉन्ज मेडल के बारे में। अभी तो याद रखिएगा कि ये 2 पदक लाने वाली पहली भारतीय महिला हैं और पैरालंपिक में गोल्ड मेडल लाने वाली भी पहली भारतीय महिला हैं। तो अवनी लेखरा ने 10 मीटर राइफल में गोल्ड मेडल हासिल किया है और अवनी ने फाइनल में दो सौ उनचास दशमलव छः अंक हासिल किए, जिसके साथ ये गोल्ड मेडल लेकर आई हैं। अब हम आगे देखते हैं। तो अवनी लेखरा के बाद आगे अब हम आते हैं सुमित अंतिल पर। ये किस खेल से संबंधित हैं? तो जैवलिन थ्रोवर यानी कि भाला फेंक। इनका जन्म कहाँ पर हुआ? हरियाणा के सोनीपत में, याद रखिएगा। और सुमित अंतिल ने भाला फेंक में एफ सिक्सटी फोर कैटेगरी में गोल्ड मेडल हासिल किया है, याद रखिएगा। ये जो कैटेगरी है ये नहीं पूछी जाती, ये जो कैटेगरी होती है ये क्या होती है? जैसे जो दिव्यांग खिलाड़ी होते हैं ना, किसी के हाथ नहीं हैं, किसी के पैर नहीं हैं, तो इसी प्रकार इन्हें कैटेगरी में बांट दिया जाता है। उसी में जो एफ सिक्सटी फोर कैटेगरी है उसमें सुमित अंतिल जी ने गोल्ड मेडल हासिल किया है। और याद रखिएगा कि सुमित अंतिल ने अड़सठ दशमलव पचपन मीटर का थ्रो करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। इस साल इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, इसीलिए ये पूछा जा सकता है कि इन्होंने कितनी दूर भाला फेंका। तो याद रखिएगा अड़सठ दशमलव पचपन मीटर, ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया है और इसी के साथ इन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया। तो इनका नाम जरूर याद रखिएगा, सुमित अंतिल, ये भाला फेंक से संबंधित हैं। तो आगे अब हम आते हैं मनीष नरवाल पर। कौन से खेल से संबंधित हैं ये? तो ये शूटिंग से संबंधित हैं, पिस्टल शूटर हैं ये मनीष नरवाल जी। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो हरियाणा के फरीदाबाद में इनका जन्म हुआ था, याद रखिएगा। और मनीष नरवाल ने शूटिंग की मिक्स्ड 50 मीटर एस एच वन कैटेगरी में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है, याद रखिएगा। और मनीष नरवाल ने दो सौ अट्ठारह दशमलव दो का स्कोर करके गोल्ड मेडल पर कब्जा किया, याद रखिएगा। आपको बस यही याद होना चाहिए कि मनीष नरवाल किस खेल से संबंधित हैं, तो शूटिंग। और इन्होंने कौन सा मेडल हासिल किया, तो गोल्ड मेडल। अब हम आगे देखते हैं। आगे अब हम देखते हैं तो ये जो दोनों खिलाड़ी हैं प्रमोद भगत और कृष्णा नागर, ये दोनों ही बैडमिंटन प्लेयर हैं और दोनों ही इस साल गोल्ड मेडल लेकर आए हैं अपनी अपनी कैटेगरी में। इन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया है, तो याद रखिएगा। नाम भी इंटरेस्टिंग है, एक है कृष्णा और एक है भगत, तो दोनों ही गोल्ड मेडल लेकर आए हैं अपनी अपनी कैटेगरी में और दोनों ही बैडमिंटन प्लेयर हैं, याद रखिएगा। तो पहले देखते हैं प्रमोद भगत। प्रमोद भगत बैडमिंटन खिलाड़ी हैं और इनका जन्म बिहार के वैशाली ज़िले में हुआ है, याद रखिएगा। और भगत पैरालंपिक के बैडमिंटन इवेंट में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं, क्योंकि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताया था कि इस साल दो खेलों को शामिल किया गया है, एक है बैडमिंटन और दूसरा है ताइक्वांडो।
तो बैडमिंटन को पहली बार ही शामिल किया गया और पहली बार में ही प्रमोद भगत ने गोल्ड मेडल हासिल कर लिया। तो याद रखिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। प्रमोद भगत के बाद आगे अब हम आते हैं कृष्णा नागर पर। ये भी बैडमिंटन खिलाड़ी हैं और इनका जन्म राजस्थान के जयपुर में हुआ। और कृष्णा नागर ने टोक्यो पैरालंपिक में हांगकांग के चू मान के को हराकर गोल्ड मेडल हासिल किया है। याद रखिएगा, प्रमोद भगत और कृष्णा नागर दोनों ने इस साल बैडमिंटन में गोल्ड मेडल हासिल किया है। अब हम आगे देखते हैं। तो आगे अब हम एक ही स्लाइड में रिवीजन कर लेते हैं जिन पांच खिलाड़ियों के बारे में हमने पढ़ा। तो अवनी लेखरा ने निशानेबाजी यानी कि शूटिंग में गोल्ड मेडल हासिल किया और मनीष नरवाल ने भी शूटिंग में ही गोल्ड मेडल हासिल किया। तीसरे नंबर पर आते हैं सुमित अंतिल। इन्होंने जेवलिन थ्रो में यानी कि भाला फेंक में गोल्ड मेडल हासिल किया है और इस साल वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया है। उसके बाद है भगत और कृष्णा, इन दोनों ने बैडमिंटन में गोल्ड मेडल हासिल किया है। तो देखिए, अवनी और मनीष इन्होंने निशानेबाजी में, भगत और कृष्णा ने बैडमिंटन में। तो एक जो सुमित अंतिल हैं ये इम्पोर्टेंट बन जाते हैं क्योंकि इन्होंने इस साल वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया है और ये जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल लेकर आए हैं। तो यहाँ पर हमारा गोल्ड मेडल कंप्लीट हुआ। अब हम आते हैं सिल्वर मेडल पर। तो आगे अब हम पहले जो खिलाड़ी सिल्वर मेडल लेकर आए हैं उनके बारे में पहले पढ़ लेते हैं। तो पहली हैं भाविना पटेल, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये किस खेल से संबंधित हैं? तो टेबल टेनिस, याद रखिएगा। इनका जन्म कहाँ पर हुआ? तो गुजरात में हुआ, गुजरात के मेहसाना में। तो देखिए ये पटेल हैं, तो पटेल वैसे भी गुजरात के होते हैं, आप रिलेट कर सकते हैं। तो भाविना पटेल ने पैरालंपिक में सिल्वर मेडल हासिल किया है। इस साल इन्होंने सिल्वर मेडल हासिल किया है। पर ये इम्पोर्टेंट क्यों है? ये इसलिए इम्पोर्टेंट है कि इस साल भारत को पहला जो मेडल था इन्होंने ही दिलाया था, भाविना पटेल ने। ये सिल्वर मेडल लेकर आई थी पर भारत का पहला मेडल यही लेकर आई थी, इसीलिए इम्पोर्टेंट बन सकता है। आपसे पूछा जा सकता है कि भारत को टोक्यो पैरालंपिक में पहला मेडल किसने दिलवाया? तो भाविना पटेल ने दिलवाया। ये कौन से खेल से संबंधित हैं? तो टेबल टेनिस से संबंधित हैं। और भाविना पटेल ने टेबल टेनिस की क्लास फोर कैटेगरी में भारत को सिल्वर मेडल दिलाया है, याद रखिएगा। तो भाविना पटेल के बाद आगे अब हम आते हैं देवेंद्र झाझरिया पर। बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है ये भी। ये कौन से खेल से संबंधित हैं? तो जैवलिन थ्रोवर हैं ये भी। और इनका जन्म कहाँ पर हुआ? राजस्थान में।
तो देवेंद्र झाझरिया पुरुषों के जैवलिन थ्रो की एफ फोर्टी सिक्स कैटेगरी में इन्होंने इस साल सिल्वर मेडल हासिल किया है, याद रखिएगा। और इन्होंने चौंसठ दशमलव तीन पाँच मीटर भाला फेंका, चौंसठ दशमलव तीन पाँच मीटर, याद रखिएगा। और याद रखिएगा कि 2017 में इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। इसका नाम अब बदलकर मेजर ध्यानचंद के नाम पर रख दिया गया है पुरस्कार का नाम, पर याद रखिएगा इन्हें ये पुरस्कार मिल चुका है, तो इनका नाम बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये भी भाला फेंक खिलाड़ी हैं और सिल्वर मेडल लेकर आए हैं। अब हम आगे देखते हैं। तो देवेंद्र के बाद आगे अब हम आते हैं मरियप्पन थंगावेलु पर। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये आपने नाम सुना ही होगा, मरियप्पन थंगावेलु कौन से खेल से संबंधित हैं ये? तो हाई जंपर हैं ये। और इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तमिलनाडु में। मरियप्पन थंगावेलु ने पुरुषों की ऊंची कूद कंपटीशन में इस साल सिल्वर मेडल अपने नाम किया है, याद रखिएगा। और ये भी याद रखिएगा कि मरियप्पन थंगावेलु का ये इस साल दूसरा लगातार पदक है, दूसरा लगातार पदक है। इससे पहले ये 2016 के रियो पैरालंपिक में गोल्ड मेडल लेकर आए थे और इस साल ये सिल्वर मेडल लेकर आए हैं। तो लगातार इनका ये दूसरा पदक है। इनको पहले सम्मानित भी किया जा चुका है। 2017 में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया और उसी साल इन्हें अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया और 2020 में इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट नाम है ये, याद रखिएगा, मरियप्पन थंगावेलु। इस साल ये सिल्वर मेडल लेकर आए हैं हाई जंपिंग कैटेगरी में। तो मरियप्पन थंगावेलु के बाद आगे अब हम आते हैं निषाद कुमार पर। ये भी हाई जंपर है। तो निषाद कुमार ने इस साल टी फोर्टी सेवन वर्ग में हाई जंपिंग में सिल्वर मेडल हासिल किया है, याद रखिएगा। और इन्होंने दो दशमलव जीरो छः मीटर की जंप लगाई थी, जिसके साथ ये सिल्वर मेडल लेकर आए हैं। तो निषाद कुमार के बाद आगे अब हम आते हैं योगेश कथुनिया पर। किस खेल से संबंधित हैं? तो ये डिस्कस थ्रो, जिसे हम डिस्क थ्रो भी कहते हैं। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? दिल्ली में। और योगेश कथुनिया ने इस साल चौंतालीस दशमलव तीन आठ मीटर थ्रो करके सिल्वर मेडल अपने नाम किया है, याद रखिएगा। ये कौन सा मेडल लेकर आए हैं? Silver medal. तो अगले खिलाड़ी कौन से हैं? प्रवीण कुमार। ये कौन से खेल से संबंधित हैं? हाई जंपर। और इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? नोएडा में। तो प्रवीण ने इस साल दो दशमलव जीरो सात मीटर की छलांग लगाकर सिल्वर मेडल अपने नाम किया है, याद रखिएगा, ये हाई जंपर हैं। उसके बाद आगे अब हम आते हैं सिंहराज अडाना पर। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट नाम है, याद रखिएगा, सिंहराज अडाना, क्योंकि इस बार के टोक्यो पैरालंपिक में दो ऐसे भारतीय खिलाड़ी हैं जो एक साथ दो मेडल लेकर आए हैं। एक हैं अवनी लेखरा, जिनके बारे में हमने पढ़ लिया। एक तो वो गोल्ड मेडल लेकर आई हैं, दूसरा ब्रॉन्ज मेडल लेकर आई हैं। तो ब्रॉन्ज मेडल के बारे में हम आगे पढ़ेंगे। तो उसी के साथ जो दूसरे खिलाड़ी हैं वो हैं सिंहराज अडाना। ये भी दो मेडल लेकर आए हैं इस साल। एक तो ये सिल्वर मेडल आए हैं, दूसरा ब्रॉन्ज मेडल आए हैं। तो पहले हम सिल्वर मेडल के बारे में देखते हैं। तो ये किस खेल से संबंधित हैं? शूटिंग से, निशानेबाज हैं। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो हरियाणा के फरीदाबाद में। तो सिंहराज ने इस साल पुरुषों के 50 मीटर की पिस्टल स्पर्धा में सिल्वर मेडल हासिल किया है, याद रखिएगा। और जो इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है वो 10 मीटर की एयर पिस्टल की कैटेगरी में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया और 50 मीटर की पिस्टल कैटेगरी में इन्होंने सिल्वर मेडल हासिल किया है। तो दो मेडल लेकर आए हैं, याद रखिएगा। क्या नाम है इनका? सिंहराज अडाना। तो आगे अब हम आते हैं सुहास यथिराज पर। तो इस साल भारत ने आठ सिल्वर मेडल हासिल किए हैं। तो सात खिलाड़ियों के बारे में हमने पढ़ लिया, ये आठवें खिलाड़ी हैं। इनका नाम क्या है? सुहास यथिराज। और ये एक आईएएस अधिकारी भी हैं और आईएएस अधिकारी होने के साथ साथ ये एक एथलीट हैं और इन्होंने बैडमिंटन के कैटेगरी में इस साल सिल्वर मेडल हासिल किया है। तो कौन से खेल से संबंधित हैं? बैडमिंटन। इनका जन्म कहाँ पर हुआ है? कर्नाटका में। तो अठतीस वर्षीय सुहास यथिराज ने बैडमिंटन में इस वर्ष सिल्वर मेडल हासिल किया है, याद रखिएगा। और वर्तमान में ये नोएडा के डीएम भी हैं। और सुहास पैरालंपिक में पदक जीतने वाले पहले आईएएस अधिकारी भी बन गए हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है। क्या नाम है इनका? सुहास यथिराज। बैडमिंटन खिलाड़ी हैं और सिल्वर मेडल लेकर आए हैं और इस समय ये नोएडा के डीएम हैं। याद रखिए। आठों खिलाड़ियों के बारे में हमने पढ़ लिया। अब हम इनकी एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो पहले हैं योगेश कथुनिया, ये डिस्क थ्रो में सिल्वर मेडल लेकर आए हैं। उसके बाद निषाद कुमार, प्रवीण कुमार और मरियप्पन थंगावेलु, ये तीनों ही हाई जंप यानी कि ऊंची कूद के खिलाड़ी हैं और तीनों ही इस साल सिल्वर मेडल लेकर आए हैं। निषाद कुमार, प्रवीण कुमार और मरियप्पन थंगावेलु।
उसके बाद अगले खिलाड़ी हैं देवेंद्र झाझरिया, ये भी जैवलिन थ्रो यानी कि भाला फेंक खिलाड़ी हैं। उसके बाद अगले खिलाड़ी हैं सिंहराज अडाना, इनके बारे में हमने पढ़ा था, ये दो मेडल लेकर आए हैं शूटिंग में, एक तो ये सिल्वर मेडल आए हैं और दूसरा ब्रॉन्ज मेडल आए हैं। उसके बाद अगले खिलाड़ी हैं सुहास यथिराज, आईएएस अधिकारी हैं, बैडमिंटन में इन्होंने भाग लिया था और सिल्वर मेडल लेकर आए हैं। अगले खिलाड़ी हैं भावना पटेल, टेबल टेनिस की खिलाड़ी हैं और भारत को पहला मेडल टोक्यो पैरालंपिक का इन्होंने दिलाया। क्या नाम है इनका? भावना पटेल। तो हमने गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल ये कंप्लीट कर लिया। अब हम चलते हैं ब्रॉन्ज मेडल पर। तो गोल्ड और सिल्वर इसके बारे में हमने पढ़ लिया। तो जो ब्रॉन्ज मेडल है ये टोटल छः खिलाड़ी लेकर आए हैं। इनके बारे में हमें डिटेल में नहीं पढ़ना, बस आपको ये पता होना चाहिए कि ये किस खेल से संबंधित हैं। तो देखिए, पहली हैं अवनी लेखरा, तो हमने इनके बारे में शुरू में ही पढ़ लिया। ये गोल्ड मेडल भी लेकर आई हैं और ब्रॉन्ज मेडल भी लेकर आई हैं। नाम याद रखिएगा, अवनी लेखरा। और दूसरे खिलाड़ी हैं सिंहराज अडाना, तो इनके बारे में भी हमने पढ़ लिया। ये सिल्वर मेडल भी लेकर आए हैं और साथ ही साथ ब्रॉन्ज मेडल भी लेकर आए हैं दस मीटर एयर पिस्टल में। दोनों खिलाड़ी शूटिंग से संबंधित हैं और दोनों खिलाड़ियों ने इस वर्ष दो मेडल हासिल किए हैं, याद रखिएगा। उसके बाद अगले खिलाड़ी हैं सुंदर सिंह, ये भी जैवलिन थ्रो यानी कि भाला फेंक खिलाड़ी हैं और इन्होंने इस साल ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। अगले खिलाड़ी हैं शरद कुमार, कौन से खेल से संबंधित हैं? तो हाई जंप, याद रखिएगा। अगले खिलाड़ी हैं हरविंदर सिंह, ये तीर अंदाजी में ब्रॉन्ज मेडल लेकर आए हैं। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, क्योंकि ये तीर अंदाजी में लेकर आए हैं आर्चरी में। अगले खिलाड़ी हैं मनोज सरकार, ये बैडमिंटन में ब्रॉन्ज मेडल लेकर आए हैं मनोज सरकार। तो छः खिलाड़ी हो गए, दो तो ऊपर वाले हमने पहले भी पढ़ लिए थे, ये दो दो मेडल लेकर आए हैं, इनका नाम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इनके साथ ही साथ हरविंदर सिंह का नाम भी याद रखिएगा, क्योंकि इन्होंने तीर अंदाजी में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। तो यहाँ पर हमने सभी खिलाड़ियों के बारे में पढ़ लिया। अब हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर टेस्ट लगा लेते हैं और देखते हैं कि हमारे कितने क्वेश्चन सही जाते हैं। तो पहला प्रश्न है कि भारत ने टोक्यो पैरालंपिक में कितने मेडल जीते हैं? तो बताइए कितने मेडल हासिल किए हैं? उन्नीस मेडल, पाँच गोल्ड हैं, आठ सिल्वर हैं और छः ब्रॉन्ज हैं, पाँच सौ छियासी।
अगला प्रश्न है कि Tokyo Paralympic 2020 का आदर्श वाक्य क्या था, मोटो क्या था? तो मैंने आपको बताया था यूनाइटेड बाय इमोशन। अगला प्रश्न है कि पैरालंपिक खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो स्वर्ण पदक जीतने वाली कौन सी भारतीय महिला है जो पहली भारतीय महिला बन गई हैं? यह है अवनी लेखरा और इस साल ये दो मेडल लेकर आई हैं शूटिंग में, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि Tokyo Paralympic 2020 में भारत ने कितने सिल्वर मेडल जीते हैं? तो कितने सिल्वर मेडल जीते हैं? आठ सिल्वर मेडल, पाँच गोल्ड, आठ सिल्वर और छः ब्रॉन्ज। अगला प्रश्न है कि भारत की ओर से टोक्यो पैरालंपिक में सबसे पहला मेडल किसने जीता? तो बताइए सबसे पहला मेडल किसने जीता? तो भाविना पटेल ने। ये सिल्वर मेडल लेकर आई हैं, पर Tokyo Paralympic का सबसे पहला मेडल भारत को इन्होंने ही दिलवाया था, मैंने आपको बताया था। अगला प्रश्न है कि देवेंद्र झाझरिया किस खेल से संबंधित है? तो बताइए देवेंद्र झाझरिया किस खेल से संबंधित हैं? तो ये भाला फेंक यानी कि जेवलिन थ्रो से संबंधित है। अब हम आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि किस भारतीय खिलाड़ी ने पैरालंपिक 2020 में भारत को निशानेबाजी में स्वर्ण पदक दिलाया है? तो दो भारतीय खिलाड़ी हैं, पर निम्नलिखित में से पूछा है। तो कौन से भारतीय खिलाड़ी ने टोक्यो पैरालंपिक में शूटिंग में हमें स्वर्ण पदक दिलाया है? तो उनका नाम है अवनी लेखरा। और दूसरे खिलाड़ी कौन थे? तो वो थे मनीष नरवाल। अगला प्रश्न है कि पैरालंपिक 2020 में भारत की ओर से भाला फेंक में कौन से खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक दिलाया? तो भाला फेंक में बताइए कौन से खिलाड़ी ने गोल्ड मेडल दिलाया है? तो मैंने आपको बताया था सुमित अंतिल। अगला प्रश्न देखते हैं कि पैरालंपिक पदक तालिका में भारत का कौन सा स्थान है? तो ये जो भी पैरालंपिक पूछा जा रहा है ये टोक्यो पैरालंपिक की ही बात हो रही है। तो कौन सा स्थान रहा है भारत का? चौबीसवां स्थान। नंबर एक पर कौन सा देश रहा है? चीन। नंबर दो पर ग्रेट ब्रिटेन, नंबर तीन पर अमेरिका और चौबीसवें नंबर पर भारत, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि कौन पैरालंपिक में पदक जीतने वाले पहले आईएएस अधिकारी बन गए हैं? तो इनका नाम क्या है? सुहास यथिराज। कौन से खेल से संबंधित हैं? बैडमिंटन। अगला प्रश्न है कि पैरालंपिक में देश को गोल्ड मेडल दिलवाने वाले प्रमोद भगत किस खेल से संबंधित हैं? तो भगत और कृष्णा किस खेल से संबंधित थे? बैडमिंटन खेल से। ये सिल्वर मेडल लेकर आए हैं, याद रखिएगा। आज का आखिरी प्रश्न देखते हैं कि भाविना पटेल किस राज्य से संबंधित हैं? तो पटेल हैं, तो बताइए किस राज्य से संबंधित हैं? तो गुजरात। आज की ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। कैसी लगी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। धन्यवाद।